तीन दिसम्बर की वो तारीख थी जब बुलंद शहर में हिंसा की आख फैली थी ड्यूटी पर तनाथ इंस्पेक्टर सुबोद सिंग को गोली मार दी गई और उस काले दिन का जख अभी भी भारा नहीं है इंसा के पांच दिन के बाद इंस्पेक्टर को गोली मारने का अरोपी जीतू पकड़ में आ गया है जीतू सेना का एक जवान है जिसे यूपी पॉलिस को अब हैंड ओवर किया जा रहा है सेना प्रमुक ने भी ज्यांच में पूरे सहयोग का वादा किया है अगर कुछ एविडेंस आएगा तो हम लाएंगे उसको अगर पुलिस चाहेगी उसको कि अगर उसे किसी को शक है तो हम उसे पुलिस के आगे प्रडूस करेंगे हम पुलिस के साथ पूरा सहयोग करेंगे दावा किया जा रहा है कि तीन दिसम्बर को जीतु बुलंद शहर में ही था और जीतु पर ही आरोप है कि उसने तीन दिसम्बर को इंस्पेक्टर सुबोज सिंग की सरकारी पिस्तॉल से उन्हें गोली मारी थी उदर यूपी पुलिस पर जीतु के परिवार ने आरोप लगाया है कि जाज के नाम पर उन्होंने घर में तोड़ फोड़ की है वलंद शहर में हुई हिंसा की गाज जिले के पुलिस महकमे पर भी गिरी है SSP कृष्ण बहादुर सिंग को हटा दिया गया है सियाना के CEO का भी तबादला कर दिया गया है और चिंगरावटी के चौके इन्चार्ज का भी ट्रांसफर कर दिया गया है SIT ने बुलंद शहर में अपनी जाच शिरू कर दी है अब बस सभी की मांग है कि जल्द से जल्द दूद का दूद और पानी का पानी हो सच सभी के सामने आए सब्सक्रावटी के जल्द दूद आए